बिलासपूर्जिला के नवनियुक्त उपायुक्त पंकश राए ने शक्ति पीट श्री नैना देवी मंदिर का पहली मरतबा दोरा कर श्रद धालूम वपरेटकों की सुविधाओं और कोविड-19 प्रोटोकॉल की पालना का जायजा लिया बिलासपूर्जिला के नवनियुक्त उपायुक्त पंकश राए ने अपने परिवार सहीत शक्ति पीट श्री नैना देवी मंदिर के दर्शन कर मा नैना देवी का शुब आशिरवाद प्राप्त किया वह अतलब है कि वतोर उपायुक्त कारेभार संभालने के बाद उनका शक्ति पीट श्री नैना देवी का ये पहला दोरा था वहीं उपायुक्त पंकश राए ने मा नैना देवी के दर्शन करने के उपरांत मंदिर में विकास कारियों का जायजा भी लिया और मंदिर परिसर का निरिक्षन भी किया वहीं उपायुक्त पंकश राय ने कहा कि नैना देवी क्षेत्र का विकास करना उनकी प्रात्मिक्ताओं में से एक है ताकि शद्धालों और प्रियटकों को इस तिर्थ स्थल पर जादा से जादा सुविधाईं प्राप्थ हो सके साथ ही उनने कहा कि इस तिर्ट स्थल पर शद्धालों की सुरक्षा और सुविधा एक एहम मुंदा है शद्धालों की सुरक्षा मंदिर में लिफ्ट सुविधा वर मल्टिपल एंट्री वर एक्जिट की उचित व्यवस्ता करने पर जोर देने की उपायुकत पंकश राय ने बात कही कैसे हम इसको और बेटर कर सकते हैं और बिसिकली जो मैं समझता हूँ यहां पर सिफ्टी है सिफ्टी और सुविधालों की जान जे गई थी तो इसके बात इंप्रूमेंट काफी ज्यादा हुई पर मैं सोशिश करूँगा कार बेटर मंदिर के पर देली को देखते हैं हम कैसे इसको सुधार कर पाएं ताप इससदा लोग ज़्यादा से ज्यादा बेवस्त दी जाए जाए जए जो दो चीजह जो मैं कुरंद मैं एस जिन साब को गाया करने की एक तो है कि यहां पर लिफ्ट का एक प्रपोजल है और पूश है राटी दीशी के साथ बाचे हुई है मैंने अभी या आने के बाद उनके दूसीजी में उसके नहीं से फॉन पर बात करी थी तो हमने प्लैन बनाया कि इन नेक्स 15 डेज ने वो लोग आएंगे और उनके एक्सपोर्स ली आएंगे सिटी चैनल के लिए बिलासपूर से विजय भारतवाश की रिपोर्ट